आज की वीडियो में बात करेंगे कोटक सिक्योरिटीज एप्लीकेशन पर आपको अकाउंट ओपनिंग पर कौन कौन से चार्जेस लगने वाले हैं, जैसे कि आपका एमसी चार्जेस, आपका अकाउंट ओपनिंग चार्जेस, आपका ब्रोकरेज चार्जेस जो कि इंटरडे डिलीवरी या एफएंडो पर आपका लगने वाला है। कंप्लीट जानकारी मैं आपको बताने वाला हूं, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप इनकी सारी जानकारी को अच्छी तरह से ले पाएँ। देखिए यहाँ पर आपको टोटल चार प्लान देखने मिलेंगे। तो चार प्लान का जो आपको नाम बताया जाता है वो कुछ इस प्रकार है। नंबर वन आपका ट्रेड फ्री यूथ प्लान होता है, नंबर टू आपका ट्रेड फ्री प्लान होता है, नंबर थ्री प्लान है जो आपका वो है trade free pro plan, number four plan है जो आपका वो है डीलर असिस्टेड प्लान। तो चलिए कंप्लीट चार्जेस के बारे में जानते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर ट्रेड फ्री यूथ प्लान के बारे में तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि इसकी जो एज कंडीशन रखी गई है वो तीस साल से कम होनी चाहिए, यानी कि 18 से प्लस आपका और 30 साल से कम होनी चाहिए, तो ही आप यहाँ पर एलिजिबल होते हैं इस प्लान के लिए। इस प्लान में आपका ऑल ट्रेड्स होंगी उन सभी पर जीरो ब्रोकरेज चार्जेस लगने वाला है। अगर आप देखें तो यहाँ पर इन्होंने अपना सब्सक्रिप्शन मेंशन किया हुआ है कि इसको ज्वाइन करने के लिए आपको निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी आपको पे करना पड़ेगा। इसके अंदर आपको ब्रोकरेज चार्जेस नहीं लगेगा कोई भी आपको आईपीओ बाई करने पर। अगर आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर इन्होंने डीमैट अकाउंट ओपनिंग का भी प्रोसेस बताया हुआ है। आपको अपना नाम फिल करना है, मोबाइल नंबर फिल करना है, टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करके अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग के बारे में हमने पहले से वीडियो बना रखी है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उस वीडियो को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। पहले इस वीडियो को देख लीजिए। अगर हम बात करें इनके चार्जेस के बारे में तो सबसे पहले अकाउंट ओपनिंग फ़ीस की बात करें तो अकाउंट ओपनिंग फ़ीस आपका यहाँ पर जीरो चार्जेस लगता है। अगर आप इनके पहले कस्टमर हैं यहाँ पर कोटक पर तो आप यहाँ पर स्विच करते हैं तो आपको चार सौ निन्यानवे रुपये प्लस एनुअल के हिसाब से देना होता है। इसके बाद हम बात करते हैं सब्सक्रिप्शन फीस की। तो आपका जो फर्स्ट ईयर होता है वो फर्स्ट ईयर आपका निन्यानवे रुपये का पड़ने वाला है। सेकेंड ईयर आपका यहाँ पर चार सौ निन्यानवे रुपये का पड़ने वाला है। ब्रोकरेज चार्जेस की बात करें तो ब्रोकरेज चार्जेस आपका इंटरडे ब्रोकरेज चार्जेस होंगे जो ऑल सेगमेंट पर आपको यहाँ पर जीरो चार्जेस लगेगा। स्टॉक डिलीवरी पर आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। ऑल कैरियर फॉरवर्ड की बात की जाए तो आपको एफ एंड ओ पर जीरो चार्जेस लगने वाला है। इसके बाद बात करते हैं इनके ट्रेड फ्री प्लान के बारे में। तो यहाँ पर इसके लिए जो एज एलिजिबिलिटी रखी गई है वो आपको 30 प्लस होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल हो सकते हैं। इस प्लान के लिए आपको इंटरडे में जितने भी ब्रोकरेज चार्जेस लगेंगे वो सभी आपका यहाँ पर फ्री होता है। सब्सक्रिप्शन फीस की बात की जाए तो यहाँ पर आपको इसके लिए कोई चार्जेस नहीं देना होता है। ट्वेंटी रुपये फ्लैट चार्जेस के हिसाब से आपको ऑल कैरियर फॉरवर्ड के हिसाब से आपको एफ एंड ओ ट्रेड पर देना होता है। चार्जेस में आप देखें तो यहाँ पर आपको अकाउंट ओपनिंग के लिए कोई चार्जेस नहीं देना होता है। सब्सक्रिप्शन आपका फ्री हो चुका है। अगर आप पहले कस्टमर हैं कोटक पर तो आप स्विच करते हैं तो आपको चार सौ निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी पे करना पड़ेगा। इसके बाद ब्रोकरेज चार्जेस आपका ऑल इंटरडे होंगी जितनी भी यहाँ पर आपका फ्री होता है। स्टॉक डिलीवरी की बात की जाए तो 0.25% के हिसाब से चार्जेस देना होता है। ऑल कैरियर फॉरवर्ड की बात की जाए तो एफ एंड ओ ट्रेड्स के अंदर आपको ट्वेंटी रुपये चार्जेस आपका यहाँ पर लगने वाला है। इसके बाद अगर हम बात करें ऑल लिक्विड ईटीएफ्स की तो डिलीवरी ट्रेड्स के अंदर आपको 0.01% के हिसाब से ट्रांजेक्शन वैल्यू लगने वाला है। अगर हम बात करें ऑल अदर ईटीएफ्स जो कि आप डिलीवरी में बाई करते हैं तो आपको यहाँ पर अदर्स के लिए 0.05% ट्रांजेक्शन वैल्यू के हिसाब से चार्जेस लगेगा। गवर्नमेंट चार्जेस की बात करें तो हम यहाँ पर 0.01% के हिसाब से ट्रांजेक्शन वैल्यू चार्जेस आपका मेंशन किया जाएगा। नंबर थ्री यहाँ पर जो इनका प्लान है वो होता है आपका ट्रेड फ्री प्रो प्लान। इस प्लान के अंदर आपको पे लेटर का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि आपको यहाँ पर एमटीएफ स्पेशल रेट देखने को मिलेंगे। इस प्लान के अंदर आपको फॉरेक्स का लिवरेज देखने को मिलेगा, यानी कि आप यहाँ पर मार्जिन ट्रेडिंग फैकल्टी का लुत्फ उठा सकते हैं। इस प्लान की बात की जाए तो इसके लिए आपको दो सौ उनचास रुपये प्लस जीएसटी आपको पर मंथ के हिसाब से आपको पे करना पड़ेगा। इसमें जो आपको इंटरेस्ट पर एनम के हिसाब से देना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पर एमटीएफ यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर 9.75% के हिसाब से आपको एनुअल चार्जेस देना होगा, यानी कि परसेंटेज के हिसाब से इंटरेस्ट लगेगा। ब्रोकरेज चार्जेस की बात करें तो ऑल इंटरडे ट्रेड्स होंगी वो आपका यहाँ पर फ्री होती है। अकाउंट ओपनिंग यहाँ पर आपका फ्री होगा। सब्सक्रिप्शन फीस दो सौ उनचास रुपये प्लस जीएसटी आपका यहाँ पर पर मंथ के हिसाब से पे किया जाएगा। ब्रोकरेज चार्जेस की बात करें तो ब्रोकरेज चार्जेस में आपका ऑल ट्रेड्स होंगी जो इंटरडे के अंदर फ्री होती हैं। डिलीवरी के अंदर आपको जीरो पॉइंट वन परसेंट के हिसाब से पे करना पड़ेगा। ऑल कैरियर फॉरवर्ड की बात की जाए तो एफ एंड ओ ट्रेड के अंदर आपको ट्वेंटी रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से चार्जेस लगेगा। नंबर फोर इनका जो प्लान है वो होता है आपका डीलर असिस्टेड प्लान। यहाँ पर इस प्लान की जो वैल्यू रखी गई है वो वन टाइम आपको पे करनी है। आपको यहाँ पर चार सौ निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी पे करना पड़ेगा। इस प्लान के अंदर अकाउंट ओपनिंग चार्जेस की बात करें तो ये आपका फ्री होता है। सब्सक्रिप्शन फीस आपका यहाँ पर चार सौ निन्यानवे रुपये आपको वन टाइम देना होगा, प्लस जीएसटी मेंशन किया जाएगा। देखिए डिलीवरी स्टॉक के अंदर बात की जाए तो आपको 0.39% के हिसाब से या फिर आपको ट्वेंटी रुपये हाई वैल्यू चार्जेस लग सकता है डिलीवरी स्टॉक के अंदर। स्टॉक इंटरडे की बात की जाए तो ये आपको दोनों सेम मिलेंगे, यानी कि 0.39% से लेकर इक्कीस रुपये तक का आपको हाई चार्जेस लग सकता है। स्टॉक एंड इंडेक्स फीचर्स की बात की जाए तो आपको 0.39% के हिसाब से चार्जेस लगेगा। स्टॉक एंड इंडेक्स ऑप्शन के अंदर बात करें तो आपको उनतालीस रुपये पर लोट के हिसाब से चार्जेस लगेगा। करेंसी फीचर्स की बात करें तो आपको यहाँ पर नौ रुपये पर लोट के हिसाब से चार्जेस लगेगा। करेंसी ऑप्शन के अंदर आपको पाँच रुपये पर लोट के हिसाब से चार्जेस लगेगा। कमोडिटी फीचर्स के अंदर आपको 0.039% के हिसाब से चार्जेस लगेगा। कमोडिटी ऑप्शन के अंदर आपको उनतालीस रुपये पर लोट के हिसाब से चार्जेस लगेगा। देखिए अब बात करते हैं कोटक सिक्योरिटीज के एमसी चार्जेस के बारे में। आपको यहाँ पर जो चार प्लान बताए गए हैं इन सभी का एमसी चार्जेस आपको एक ही जैसा देखने को मिलेगा।
यहाँ पर अगर आप इनके बीएसडी क्लाइंट होते हैं, बेसिक सर्विस डीमैट अकाउंट अगर आप यहाँ पर यूज करते हैं, अगर आपके पास एक ही डीमैट अकाउंट ओपन होता है तो आपको यहाँ पर जो चार्जेस लगेगा वो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। यानी कि जो आपकी होल्डिंग होती है वो जीरो से लेकर चार लाख रुपए तक की होती है, तो आपको यहाँ पर कोई भी एमसी चार्जेस नहीं देना होता है, यानी कि एमसी चार्जेस आपका फ्री होता है। इसके बाद अगर आपकी जो होल्डिंग है वो चार लाख रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक के बीच में हो जाती है तो आपको यहाँ पर सौ रुपये प्लस जीएसटी आपका पर एनएम के हिसाब से आपको देना होगा। इसके बाद अगर आपकी होल्डिंग वैल्यू दस लाख को पार कर जाती है, प्लस में जाती है, तो आपके जो यहाँ पर एमसी चार्जेस होगा वो पचास रुपये प्लस जीएसटी के हिसाब से आपको पर मंथ देना होता है। और आपका जो अकाउंट होता है वो बीएसडी से कन्वर्ट करके नॉन बीएसडी के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है। देखिए नॉन बीएसडी क्लाइंट के लिए यहाँ पर जो आपका चार्जेस होता है वो पचास रुपये प्लस जीएसटी तो आपको लगेगा, जो कि आपका नॉन बीएसडी क्लाइंट होता है तो आपकी जो होल्डिंग एक हज़ार रुपये से ऊपर की जाती है कोटक सिक्योरिटीज़ के अंदर भी, तो आपको हज़ार रुपये का जो आपकी होल्डिंग होती है उसके बाद भी आपको यहाँ पर पचास रुपये प्लस जीएसटी पर मंथ के हिसाब से पे करना पड़ेगा। नॉन बीएसडी के अंदर वो अकाउंट आते हैं जो एक से ज़्यादा जो आपके डीमेट अकाउंट होते हैं, जैसे कि आपके पास दो हैं, तीन हैं, तो अगर यहाँ पर आपकी होल्डिंग लगी होती है तो आपका यहाँ पर एक हज़ार रुपये से ऊपर जाने के बाद भी आपको यहाँ पर पचास रुपये प्लस जीएसटी पे करना पड़ेगा। इसके बाद बात करते हैं जीएसटी के बारे में, तो आपका जीएसटी है जो अठारह परसेंट मेंशन किया जाएगा। ये जीएसटी आपके सभी चार्जेस पर लगेगा, जिसमें आपका ब्रोकरेज चार्जेस, ट्रांजैक्शन चार्जेस और सेवी फीस होंगी, इन सभी पर ये चार्जेस मेंशन किया जाएगा। देखिए सर्विस चार्जेस की बात की जाए तो आपका दस रुपये पर करोड़ के हिसाब से आपको यहाँ पर मेंशन किया जाएगा। देखिए अगर हम बात करें फंड ट्रांसफ़र चार्जेस की, तो यहाँ पर आपका यूपीआई से आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्जेस नहीं लगेगा। यहाँ पर आपको थ्री इन वन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। नेट बैंकिंग अगर आप यहाँ पर यूज करते हैं तो आपको सात रुपये प्लस जीएसटी तक का यहाँ पर चार्जेस लगेगा। बाकी आपका बैंक मेंशन करता है कि वो आपके नेट बैंकिंग गेटवे पर आपको क्या चार्जेस लगाने वाला है। कॉल एंड ट्रेड अगर आप यहाँ पर यूज करेंगे तो इसके लिए आपको पचास रुपये प्लस जीएसटी आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा। सभी पर यह चार्जेस मेंशन किया जाएगा, जो कि इनके टोटल चार प्लान मैंने आपको बताए हैं। दोस्तों ये थे इनके कंप्लीट चार्जेस। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। Thank you for watching this video.